सभी स्टूडेंट्स को नमस्कार। जैसा कि आपने कल देखा होगा, महाविद्यालय ने, महाविद्यालय सॉरी अपने पंडित दीनदयाल शेखावाटी विश्वविद्यालय ने एक ये इस प्रकार का एक आवश्यक सूचना जारी की है। देखिए, इसकी डेट भी आप देख सकते हैं, तीन एक दो हज़ार चौबीस को। और इसमें किसके रिगार्डिंग ये सूचना डाली गई है, वो स्टूडेंट जो इस साल तेईस चौ बाईस तेईस में जो एग्ज़ाम दिए थे पिछली साल, वो फेल हो गए। सिर्फ फर्स्ट ईयर, ध्यान रहे, बीएससी बीए बीकॉम सभी मत आना। बीएससी बीए बीकॉम के प्रथम वर्ष के वो स्टूडेंट जो इस साल एग्ज़ाम दिए थे और वो फेल हो गए। सिर्फ रेगुलर स्टूडेंट, प्राइवेट तो प्राइवेट ही रहता है, रेगुलर स्टूडेंट रेगुलर स्टूडेंट जब किसी कक्षा में फेल हो जाता है तो उसे एक्स स्टूडेंट कहा जाता है। तो जो प्रथम वर्ष में फेल हो गए एक्स स्टूडेंट्स, जिनकी मार्कशीट में लिखा है एफ ए आई एल. अब मैं यहाँ एक शब्द चेंज कर देता हूँ, कुछ स्टूडेंट्स ऐसे भी हैं जिनकी मार्कशीट में लिखा है E F P S, eligible for part second. अगर आपका कोई पेपर बैक रह गया है तो आपकी एग्जाम का फॉर्म बाद में भरेगा। ये सिर्फ उन स्टूडेंट्स के लिए जिनकी मार्कशीट में साफ लिखा है फेल, मतलब एक्स स्टूडेंट। तो आप जिसके बैक रह गए हैं वो इस टॉपिक में ना आए, आपके एग्जाम फॉर्म अभी शुरू बाद में होंगे। ठीक है, चलो बात कर लेते हैं। तो इसमें क्या कहा गया है, यूनिवर्सिटी ने हमें कहा है कि विश्वविद्यालय राष्ट्रीय नीति जो है एनईपी, उसमें 2020 में लागू है कि आपने प्रथम वर्ष की जो परीक्षाएँ सेमेस्टर से प्रणाली से अभी करवा रहे हैं जनवरी के लास्ट वीक में, तो उसमें ये बताया गया है कि 26/12/2023 को भी लेटर जारी कर दिया गया था, लेकिन फिर भी अब दोबारा जारी किया जा रहा है। इस लेटर के अनुसार प्रथम वर्ष की वो स्टूडेंट जो स्नातक प्रथम वर्ष में अनुत्तीर्ण विद्यार्थी या पूर्व विद्यार्थी, या पूर्व विद्यार्थी का मतलब है कि जो पहले से भी देता आ रहा है फिर भी वो पास नहीं हो रहा है, और अनुत्तीर्ण विद्यार्थी जो फेल हो गया है, जिसे हम एक्स स्टूडेंट्स के रूप में एक्स स्टूडेंट्स के रूप में जानते हैं, उनको भी जनवरी माह में इस सेमेस्टर प्रणाली परीक्षा में शामिल होना है, ये कहा गया है। उन्हें पुनः नामांकन करवाने की आवश्यकता नहीं है, परंतु निर्धारित परीक्षा फॉर्म यथा समय उन्हें भरना होगा। आपको भी परीक्षा फॉर्म भरना है और उनको जमा करना है। नामांकन का मतलब है रजिस्ट्रेशन आता है, एनरोलमेंट रजिस्ट्रेशन, वो नहीं करवाना, लेकिन अगर इस फॉर्म में आएगा ऑप्शन तो आपको करवाना पड़ेगा, लेकिन ये बाद में पता चल जाएगा, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। तो आपको भी फॉर्म भरवाना है और फॉर्म भरवा के आपको अपने महाविद्यालय में जमा करवाना है। स्नातक प्रथम के सभी संबंधित पूरे एक्स स्टूडेंट सेमेस्टर पर प्रथम का परीक्षा फॉर्म यथा समय पूर्ण करें, मतलब आपको भी ये फॉर्म भरना है निर्धारित पाठ्यक्रम के अनुसार बहुविकल्पीय। आपको भी ओएमआर सीट वाले जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस आएँगे उनसे ही परीक्षा में शामिल किया जाएगा, तो उस हिसाब से आप अपनी तैयारी करें। इसमें नोट भी डाल दिया गया है कि वार्षिक पद्धति में प्रथम वर्ष की कोई परीक्षा पर आयोजन नहीं होगा। कि भाई जो <clears throat> वार्षिक पद्धति चली है अभी अर्धवार्षिक वार्षिक, इसमें प्रथम वर्ष परीक्षा का आयोजन नहीं होगा। तो आप ये सोच रहे होंगे एक बार ही लगेगी, ये नहीं लगेगी, उसका आयोजन नहीं होगा। सभी पूर्व सेमेस्टर स्टूडेंट, मतलब जो इस साल से चालू हो गई नीति, उसी हिसाब से ही आपकी परीक्षा सम्मिलित होगी। तो आपको भी दो बार फॉर्म भरने पड़ेंगे और आपको भी एग्जाम फॉर्म जमा करवाना पड़ेगा, ठीक है। ये आपको एक्स स्टूडेंट जितने भी हैं जो फेल हुए हैं वो अब अपना फॉर्म जब भरें और नज़दीकी महाविद्यालय जहां आप हैं उसमें जमा करवाएं। जय हिंद, जय भारत। और हाँ, ध्यान रहे जिन स्टूडेंट्स के बैक पेपर चल रहे हैं लेकिन उनकी मार्कशीट में लिखा है E P F S, E P F T, वो स्टूडेंट्स इसके लिए नहीं हैं। उनका तो ड्यू पेपर बैक पेपर है, वो बैक पेपर अगली क्लास में सेकेंड ईयर के साथ में लग जाएगा। तो आप किसी प्रकार की टेंशन ना लें। ये उन स्टूडेंट्स के लिए जो निश्चित रूप से कंप्लीट फेल हो चुके हैं, जिनके मार्कशीट में लिखा है F A I L. Okay, जय हिंद, जय भारत।